कुण्डली के प्रभावों को कैसे बतलना है कुण्डली ने तो बता दिया कुण्डली में जितने प्लैनेट्स हैं आपके माइंडसेट्स है सूर्य ये बताएगा कि आपकी आत्मा कहा है किस काम में आपकी आत्मा है चंद्री ये बताएगा आपका मन की स्थिथी क्या है क्या गवराते तो नहीं जैस्तिर रहते हो ब्रस्पति ये देगा कि विजन कितना क्लेर है बुद्ध यह देगा कि दिमाग से कितना चालाख है या चतुर है शुक्र यह देगा कि power of discrimination देता है और luxury देता है शनी क्या देगा? महनत देगा शनी क्या देगा? कड़ी सोच देगा तो वास्तव में आपके planets जो हैं आपके मनस है आपके मनस के विस्तार है ये तो planets का direct हमारे शरीर पर कोई प्रभाव नहीं है पर planets क्या करते हैं? हमारी सोच को ऐसा कर देते हैं अभी हम गुसे में आके किसी से जगड़ा कर लिया तो मंगल करवा गया पर अगर हमने उनको activities को बदल दिया हमने planets के प्रभावों को बदल दिया तो कुंडली फेल हो जाती है इसलिए predictions फेल होती है कर्म जब करते हो तो predictions जो है वो फेल हो जाती है अलांकि कुंडली आपको ये बता देती है कि इस व्यक्ति की मनुस्तिती कैसी है ये व्यक्ति सोचता कैसा है, दिखता कैसा है बात कैसी करता है देखने में कैसा है उंचा है के छोटा है पतला है के मोटा है एस्ट्रोजी ये बताएगी पर क्या उन प्रभावों को नहीं बतला जा सकता अगर एस्ट्रोजी में किसी के पीड़ा लिखिया है अरे जेल में जाने के बाद कैदियों को भी मेनत करने पर सजा कम कर दी जाती है कर दी जाती है ना तो एस्ट्रोजी हमें बताती है कि हमारे जो पूनर जनम जो रहा पूनर जनम में हमने क्या-क्या अपने मनस के अंदर संचे किया astrology के कारण से आपके जीवन में कोई दिक्कत है ऐसा नहीं है astrology ये बता रही है कि आपकी सोच ऐसी है इसलिए आपको दिक्कत है पर इसका ये अर्थ नहीं है कि astrology आपकी मेरा तो भाग्या ही खराब है ऐसा नहीं होता और ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता ये विधा मैं आपको दे रहा हूँ, आपको पता चल जाएगा कि इसकी लाइफ कैसे है, कैसे रहेगी, पर मैं मत कभी लाना कि मुझे पता है, आपको कुछ नहीं बता, शूने हो, ये बात ध्यान रख लेना, जिस दिन शूने बनते हो, तो जिस भी नंबर के साथ लग जाओ उसको बढ़ा दोगे, जिस दिन एक नंबर वन बनने की कोशिश करी, उस वक्त सिर्फ एक नंबर रह गए, और जीवन में एक नंबर नहीं बनना, सिर्फ एक बन जाना, बनला फिस दिस आप कहा लेक, जिस दिस दुच बनना, सिर्फ बनहीं बनना, सिर्फ एक नंबर ओर कैसे कोशिये.